बात अस्ट्रेलिया स्टडी वीजा की करेंगे और जीटी को लेकर तो तमाम सवाल जो है हमारे पास उनके जवाब आपको देंगे ही पर सबसे खास बात आज की वीडियो में रहेगी कि आपको कुछ ऐसी आप्शन्स के बारे इंफोर्मेशन दी जाएगी तांकि आप अगर अस्ट्रेलिया स्टडी वीजा के बारे में सोच रहे हैं अच्छे ओप्शन्स के साथ आगे बड़े तांकि आपको फ्यूचर में आगे चलकर अच्छी जॉब्स मिले अच्छी सालरी मिल सकें तो स्टूडेल्स के लिए सबसे खास पॉइंट यही होता है यहां पर फोकस करना बहुत ज़्यादा जरूरी रहता है कि आप कौन से कोर्स में आगे जा रहे हैं तांकि आपको किस तरह की ओप्शन्स आगे मिल सकती हैं अच्छी या बहुत अच्छी यह आप पर करेंगे स्वागत करते हैं पहले आप सभी का मैं हूं हर जोदकौर और आपके साथ यह खास इंफॉमेशन आपके साथ सांजी करने जा रहे हैं नेविगेटर ओवर सीज से वीजा एक्सपर्ट मिसिस में विना गोईल मैं हमारे साथ हैं बहुत स्वागत है मैं नमश्कार न आपके लिए information लेकर आए हैं ताकि students जब choose करते हैं कि कौन सा course मैं लूँ तो वैसा course ले जिसके साथ आपको अच्छी job मिले अच्छी salary मिले तो मैं मैं सबसे पहले जरूर आपसे यही जानना चाहूंगी कि जब student किसी course के बारे में सोचता है options के बारे में सोचता है तो उसको कैसे सही option की तरफ जाना चाहिए कैसे कौन सा right course लेना चाहिए आज के समय में आज के time में अगर देखे कैसे courses के demand है जिसके साथ future में student को अच्छी job तो मिले सबसे खास point होता है कि salary बहुत अच्छी ज़रूर मिले कौन सी job बच्चा करे तो उसके लिए सबसे पहले important है कि वो कौन सा course चूज करे अब उसके लिए important क्या है कि उसका interest क्या जिन्दगी में क्या बनना चाहता है अगर मान लिजी एक बच्चा अपनी internal satisfaction चाहता है और वो teacher बनना जाता है तो वो IT में नहीं जा सकता और एक है monetary benefit चाहता है technology में बहुत अच्छा वो technology में जाएगा इसके लिए तो मेरी हर student से यह request है कि आप अपनी internal बात सुनों आपको क्या अच्छा लगता है अब वो ही course लो और अगर आप बहुत मेहनत करने के लिए तयार हो कुछ अच्छे courses लो जिसमें highly paid jobs है then it's not looking back means you are not going to look back जो आप कर रहे हो बहुत अच्छा कर रहे हो आप monetary बहुत अच्छे आगे बढ़ते हो तो यह सारा उस पर depend करता है हम शुरू करते हैं मान लेजी एक बच्छा है जिसने plus to medical की है या super medical की है जो super medical वाला उसके पास दोनों choices है लेकिन जो medical वाला बच्छा है तो आस्ट्रेलिया एक ऐसी destination है जहां पर आपने जो course पिछला की है और अगला जो कर रहे हो उन दोनों में relation होना चाहिए तो health वाला बच्चा या तो nursing में जाएगा या health related कोई course में जाएगा social work, community welfare, child care, कुछ ऐसे courses हैं जो मैं general बता रही हूँ otherwise मान लिजे BSC medical वाले बहुत बच्चों का आता है तो वो BSC medical के related जितने भी course है उसमें जा सकते हैं कोई agriculture science से है कोई biological है कोई botanical है तो ये सारी उनकी अलग अलग field है जिसके related वो next जा सकते हैं अब जो मान लिजे plus two medical वाला है तो वो आगे bachelor अपने हिसाब से ले सकता है nursing में जाना है तो seven band each उनको IELTS के चाहिए plus two में 65% CBSC board के best four में चाहिए उनको अब अगर nursing वाला है तो उसने nursing ले लिया three year की bachelor degree करके बहुत सारी universities हैं जिनमें उनको आगे nursing registration नहीं कराना वो course already registered होता है nursing body के साथ तो उनको just वहाँ जाके जैसे उनकी bachelor complete हुई तो they will start their job और उनकी job जो है almost 90,000 dollar के around per annum की आ रही है 45 dollar per hour almost उनको pay हो रहा है यह आ गया अब health वाले बच्चों का अब बच्चा जो है student जो है वो non medical background से है वो IT में जाता है तो IT वाले बच्चों के भी अलग-अलग है कोई बच्चा data science में जा रहा है कोई cloud computing में जा रहा है कोई artificial intelligence में जा रहा है और कोई cyber security में जा रहा है या फिर engineering में जा रहा है तो इन सब में जो pay scale है जो मैंने अभी आपका admission requirement बताई वो same है CBSE pass out best form है 65% और उनकी entry requirement है प्लस टू वले बच्चे की graduation वले students का जो है जिन्होंने BSC, IT, BCA किया हुआ है अच्छी universities के साथ तो उनका 60 और 65% depend on the university अच्छी university है 60% और section 3 university है तो 65% की requirement है इनकी जो salary skills है वो बहुत अच्छी जाती है cyber security वलों की almost 170 to 200,000 है cloud computing artificial intelligence की almost artificial intelligence की बात करें तो AI की 140,000 के around जा रही है data analysis वलों की almost 95,000 डॉलर जा रही है और कोई भी engineering background है 95,000 डॉलर minimum जा रही है तो यह आपकी internal voice पे depend करता है कि आप क्या करना चाहते हो अब एक बच्चा जो accounting में जाना चाहता है उनकी भी salaries almost 95 to 100,000 डॉलर के आसपास जा रही है जो की business background या accounting background में आप जाना चाहते हो लेकिन सबसे important है कि आप क्या करना चाहते हो आपकी internal voice क्या कह रही है पहले बहुत ध्यान से analysis करिए अपने carrier के लिए कि future में आप क्या करना चाहते है आप कुछ अच्छे courses करिए अगर आपको चाहिए कि मेरे को return on investment चाहिए job अच्छी चाहिए settlement चाहिए security या accounting तो आपका जो भी 3-4 महिने का आपका एक period है जिसमें आपको file लगानी है उसमें याँ छोटे-छोटे courses आप जरूर कर लीजिए जिससे वहाँ जाके आपको struggle ना करना पड़े second हमारे पास यहाँ इंडिया में भी कुछ ऐसे courses है कि 3-3 महिने के जब तक आपकी file लग रही है तब तक आप वो same university जिसमें आप जा रहे हो उसका आप 3 months का course यहाँ पर कर लीजिए 3.5 months का means एक semester तो आपको वहाँ की एक semester की fees जो है जस्ट one third देनी पड़ती है और सीथा आपके second semester में आपकी entry हो जाती है वहाँ पर और उसे visa chances बहुत जादा बढ़ जाते है जी मैम सो यह जो हम धेर सारी options की बात करें अब fab intake की बात करें टाइम बहुत कम रह गया क्या यह options अभी भी students को मिल सकेंगी fab intake में अब third December तक या किसी की 15 December last deadline से हैं तो 15-20 तक maximum उसके बाद बहुत मुश्किल हो जाए का apply करना फिर July intake है तो जो भी बच्चे आज यह program देख रहे हैं वो immediate apply कर लें मान लिजी हमारे पास भी calls बहुत हैं वोकिन बहुत है कई बार time नहीं लगता और student की कई बार complaint आजाती है कि मेरे को attain मेरी call तो आपको अगर उस time call नहीं attain to you तो आप next day कर लिजी WhatsApp छोड़ दीजी there will be a dedicated telecaller and there will be a dedicated staff who will look after your case लेकिन उसके लिए थोड़ी से मेहनत थोड़ा patience आपको भी रखना पड़ेगा तो मैं जुरूर students को कहना चाहूंगी जैसे कि मैम ने कहा कि timely अभी भी अगर आप सोचें तो अभी भी time आपके पास है फटा-फट से आप ज़रूर options के लिए आगे बढ़ें मैम की team से, navigators overseas की team से, right guidance के साथ आगे बढ़ें ताकि सही वक्त का सही फाइदा लेते हुए आप सही option के साथ आगे बढ़ें और अच्छी jobs अच्छी salaries आपको आपके courses के साथ मिल सकें तो कोई भी सवाल कोई doubt है यह number जो display है इस पर call करके आप पूरी जानकारी ज़रूर ले सकते है comment section में भी आप अपने सवाल हमारे साथ share कर सकते हैं तांकि उन सवालों पर भी हम आगे चलकर और वीडियोस बनाएं बाकी students को भी और information दे सकें तो बहुत बहुत थैंक्स मैम आपने आज students को aware किया अच्छे courses अच्छी options के बारे में बताया तो आगे भी हम students के लिए इसी धंग से और informative videos लेकर आते रहेंगे फुल हाल के लिए हमें दीजिये इजाज़त थेंक्यू सो मज थेंक्यू